Hello friends, welcome to my YouTube channel right to education. मैं हूं अमरजीत। और फ्रेंड्स यहाँ पर हम बात करने वाले UPTET Result को लेकर। तो आपको पता है कि कल आपका UPTET का रिजल्ट जो है वो आने वाला है, लेकिन आपका UPTET का रिजल्ट जो है वो कल नहीं जारी किया जाएगा। इसका रीज़न क्या है उसके बारे में हम यहाँ पर देखते हैं और इसका रीज़न जो है वो क्या है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो देखिए आपका रीज़न जो है यहाँ पर साफ साफ बताया गया है कि जो आपका विधानसभा इलेक्शन है इसका रीज़न जो है वो बताया गया है। और यहाँ पर साफ साफ लिखा है कि अटक सकता है UPTET परिणाम, नहीं मिली अनुमति। और यहाँ पर लिखा है कि अटक सकता है, तो समझ लीजिए कि बिल्कुल आपका अटक ही गया है, क्योंकि आपको पता है कि कल मतलब आने वाला था UPTET का final answer key, जो कि अभी तक जो है वो भी नहीं आया। तो नॉर्मल सी बात है, आंसर की नहीं आएगा तो आपका रिजल्ट भी जो है वो नहीं आएगा। और यहाँ पर जो है इलेक्शन के बारे में जो है वो बताया गया है, आचार संहिता के बारे में जो है वो बताया गया है। तो क्या है न्यूज़, यहाँ पर थोड़ा सा न्यूज़ भी हम देख सकते हैं। यहाँ पर जो बताया गया है कि उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा जो आपकी UPTET है 2021 जो है पहले पर्चा लीक होने के कारण ये सब बताया गया है। फिर यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर बताया गया कि पीएनपी सचिव अनुल, अनिल भूषण चतुर्वेदी ने जब परीक्षा का कार्यक्रम जारी किया था तब चुनाव आचार संहिता नहीं लगी थी। ऐसे में पूर्व घोषित कार्यक्रम के मुताबिक 25 फरवरी को जो है वो परिणाम घोषित करने के लिए शासन से अनुमति जो है वो मांगी थी, लेकिन बुधवार शाम तक मतलब कल शाम तक जो है वो अनुमति जो है वो यहाँ पर नहीं मिला है। ऐसे में बुधवार को जो है जारी होने वाली संशोधित उत्तर कुंजी भी जो है वो नहीं जारी हो सकी। पीएनपी ने पूर्व घोषित कार्यक्रम के मुताबिक जो है वो 23 फरवरी को जो है वो दो पालियों में जो है 23 जनवरी को दो पालियों में परीक्षा जो है वो कराई थी। इसके बाद जो है निर्धारित समय पर उत्तर कुंजी, उत्तर कुंजी मतलब जो आपकी final answer key है वो जो है वो मतलब जो आपके आंसर की है वो तो जारी किया गया, फिर आपत्तियां भी जो है इस तरीके से लिया गया। लेकिन जो आपकी रिवाइज आंसर की है जो कि 23 फरवरी को जो है वो जारी करने वाली थी, लेकिन वो जो है आपका नहीं आया। और यहाँ पर जो इसके बारे में बताया गया है, ये बताया गया है आपका विचार जो विधानसभा चुनाव है इसका आचार संहिता। तो देखिए आचार संहिता को जो है इन लोग बीच में जो है वो ला रहे हैं, लेकिन ऐसा कोई भी जो है वो रीज़न नहीं होता है। वैसे तो यह पात्रता परीक्षा है, लेकिन आचार संहिता के जो है चलते कोई प्रश्न न खड़ा हो, इसके लिए जो है पीएनपी सचिव ने जो है वो शासन से अनुमति मांगी थी, जो कि सांसद से अनुमति जो है वो अभी तक जो है वो नहीं मिली है। तो देखिए ये है आपका UPTET Result ना आने का रीज़न। तो अब आपका समझ लीजिए कि यहाँ पर जो है आचार संहिता के बारे में जो है वो बताया जा रहा है कि आचार संहिता का जो है वो उल्लंघन हो जाएगा। तो अब देखिए, अब जब यहाँ पर आचार संहिता के बारे में बताया गया तो आपको पता है कि आपका आचार संहिता जो है वो 10 मार्च मतलब 10 तारीख तीसरे महीना तक आपका आचार संहिता रहेगा, क्योंकि इस टाइम तक जो है वो फाइनल मतलब जो है वो डिक्लेयर हो जाएगा कि मतलब फाइनल विधानसभा का इलेक्शन जो है वो ख़त्म हो जाएगा। तो अब कहीं ना कहीं नॉर्मल सी बात है, यही अनुमान है कि अब आपका जो है इतने दिन बाद मतलब 10 मार्च तक जो है वो आपको वेट करना पड़ेगा UPTET के रिजल्ट और UPTET के आंसर की को लेकर। तो देखिए ये बहुत ही मतलब सैड न्यूज़ है, क्योंकि आप यू, यूपी के ही, यदि हम खास करके बात करें यूपी स्टेट के ही, तो आप जाकर सरकारी रिजल्ट पर देखेंगे तो बहुत सारे ऐसे हैं जिसके परिणाम और रिजल्ट जो है वो जारी किए जा रहे हैं, एडमिट कार्ड भी जारी किए जा रहे हैं। लेकिन UPTET में पता नहीं ऐसा क्या है कि इन लोगों को आचार संहिता का उल्लंघन जो है वो दिख रहा है। लेकिन जहाँ तक मेरा रीज़न है, इनका बस यही मतलब रीज़न है जिसके कारण जो है इन लोग लेट कर रहे हैं कि इन लोगों ने 2017 का पेपर जो है वो रिपीट किया जिसमें बहुत ज़्यादा विवादित रहा। फिर उसके बाद जो है इन्होंने गलत आंसर की जो है वो दी, उसके बाद जो है बहुत ज़्यादा विवादित रहा। फिर उसके बाद नॉर्मल सी बात है रिवाइज आंसर की में भी कोई उतना परिवर्तन नहीं करेंगे तो इसमें भी जो है आपका विवादित ही रहेगा। फिर उसके बाद जो है रिजल्ट उसी तरीके से जारी करेंगे तो विवादित ही रहेगा। और इसमें जो है टोटल आपको पता है कि बीस से अधिक लाख लोग जो हैं वो टोटल यूपीटीटी की परीक्षा जो है वो दिए हैं। तो कहीं ना कहीं मेन जो प्रभाव है वो इलेक्शन पे जो है वो पड़ रहा है, इसलिए जो है इन लोग इस तरीके से जो है वो रिजल्ट आपके जारी करने में जो है या फिर रिवाइज आंसर की जारी करने में जो है आचार संहिता को जो है वो बीच में ला रहे हैं। बाकी अब स्टूडेंट है, अब ए, क्या कर सकते हैं, अब वेट ही कर सकते हैं। तो देखिए आपको वेट थोड़ा सा और करना पड़ेगा और बिल्कुल संयम के साथ, क्योंकि आप गवर्नमेंट के खिलाफ कुछ भी नहीं कर सकते हैं। आप अभी चाहकर भी जो है वो कुछ नहीं कर सकते हैं। बस एक माध्यम है कि आप ट्विटर के माध्यम से जो है वो ट्वीट कर सकते हैं, लेकिन इसके इस इससे भी जो है गवर्नमेंट को जो है कोई प्रभाव जो है वो नहीं पड़ने वाला है। तो बाकी वेट करिए, अब देखिए जो है इसके बारे में क्या इन्फॉर्मेशन जो है वो आता है, कब तक जो है इनको अनुमति जो है वो मिल जाता है। बाकी जो कोई भी न्यूज़ या फिर इन्फॉर्मेशन मिलता है तो हम शेयर जो है वो कर देंगे। यदि अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best.